Hello students, welcome back to your favourite channel Study with Jenny. आज मैं class 12th history chapter 4 thinker beliefs and building की लास्ट वीडियो लेके आई हूँ। उससे पहले इस चैप्टर से रिलेटेड मैं टू वीडियोज़ बना चुकी हूँ। स्टूडेंट्स, आप मेरे चैनल Study With Jenny पर वो जाकर देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मेरी वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं फर्स्टली पॉपुलर ट्रेडिशंस के बारे में जानने वाले हैं। तो फर्स्टली हम देखेंगे यहाँ पर other sculptures at Sanchi were perhaps not directly inspired by Buddhist idea. तो हम सांची स्तूपा के ऊपर जो स्कल्पचर्स एनग्रेव्ड किए गए हैं वो क्या है, डायरेक्टली जो बुद्धिज्म है उससे डायरेक्टली जुड़े हुए नहीं है। नॉन बुद्धिस्ट से रिलेटेड, नॉन बुद्धिस्ट से रिलेटेड भी हमें इस प्रकार के स्कल्पचर्स मिलते हैं। तो फर्स्टली यहाँ पर एक वुमेन्स दी गई है जो सांची स्तूपा का गेटवे है उसके एजिज के ऊपर एक ट्री को होल्डिंग करके पकड़ती हुई वो स्विंग कर रही है, झूलती हुई दिखाई गई है। तो इसको लेकर जो स्कॉलर्स थे उनके अलग-अलग व्यू थे, तो इसके बारे में देखते हैं। फर्स्टली जो स्कॉलर्स हैं इस ये वुमेन्स की जो स्कल्पचर्स थी इसके साथ वो रिलेट करते हैं कि हो सकता है ये वुमेन्स एक रिनंसिएशन मतलब त्याग तपस्या से रिलेट करती हो। लेकिन जब जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने जो ट्रेडिशंस, लिटरेरी ट्रेडिशंस हैं उनको रीड आउट किया तो उन्होंने पाया कि जो सर संस्कृत लिटरेचर है उसके अंदर जो that was the sculpture of a beautiful woman का जो स्कल्पचर है उसको सी is a सालभंजिका, ये सालभंजिका है, इसको संस्कृत टेक्स्ट के अंदर सालभंजिका के नाम से जाना जाता है। तो ये जो स्कल्पचर है इसको एक ऑस्पिशियस सिंबल के रूप में देखा जाता है। इसके बारे में जो पॉपुलर बिलीफ्स हैं उसके अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि जो ये वुमन है ये अगर कोई ट्री है उसके ऊपर ना ही तो फ्लावर्स है ना ही फ्रूट्स लग रहे हैं, तो अगर ये जो साल भंजिका है इन उस ट्री को टच कर देती है तो उस ट्री के ऊपर फ्लावर्स ग्रो करने लगते हैं और फ्रूट्स लगने लगते हैं। तो इस प्रकार से जो सालभंजिका है इसकी स्कल्पचर को ऑस्पिशियस सिंबल के रूप में भी देखा गया है। अब हम देखते हैं कि जो सांची स्तूपा है उसके ऊपर उसके अंदर जो बुद्धिस्ट आइडिया से आइडिया की जो स्कल्पचर्स हैं, प्री बुद्धिस्ट आइडिया और नॉन बुद्धिस्ट आइडियाज को अडोप्ट किया गया है।
और नॉन बुद्धिस्ट से रिलेटेड जो प्रैक्टिसेस हैं, बिलीफ्स हैं, आइडियाज हैं, उनको भी बुद्धिज्म, बुद्धिज्म के साथ कोरिलेट करके देखा गया। इस प्रकार से बुद्धिज्म इनरिच्ड होता चला गया। मतलब बुद्धिज्म के अंदर प्री बुद्धिस्ट को मानने वाले लोग हैं, उसके अलावा नॉन बुद्धिस्ट के जो प्रैक्टिसेस और उनमें बिलीफ आइडियाज वाले लोग भी हैं। अब हम आगे देखते हैं। हमने फर्स्टली देखा कि जो सांची स्तूपा है उसके ऊपर, जो एक स्कल्पचर बना हुआ है ब्यूटीफुल वुमेन्स का, उसको फर्स्टली रिनाउंसिएशन से जोड़कर देखा गया। बाद में पता चला कि जो संस्कृत टेक्स्ट है उसके अंदर इसको सालभंजिका के नाम से जाना जाता है। तो अब सेकेंडली जो सांची स्तूपा के ऊपर जो स्कल्पचर्स एनग्रेव्ड किए गए हैं वो एनिमल्स के हैं। तो फर्स्टली तो हमने संस्कृत टेक्स्ट से देखा इसको, दूसरा है इसमें एनिमल्स से रिलेट करके देखा गया है। तो जो सांची स्तूपा है उसके ऊपर एनिमल्स की डिपिकेशंस की गई है। उसके अंदर कौन-कौन से एनिमल्स को इंक्लूड किया गया, elephant, horses, monkey and other cattles. और ये जो एनिमल्स से रिलेटेड जो स्टोरीज ली गई वो जताकाज से ली गई स्टोरीज है। और फर्स्टली स्कॉलर्स ये मानते हैं कि जो एनिमल्स को सांची स्तूपा के ऊपर एनग्रेव्ड करने का फर्स्ट रीजन हो सकता है ये रहा हो कि ह्यूमंस को एट्रीब्यूट करना, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षित करना। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है एलिफेंट का, जिसको डिपिकेटेड किया गया है किसके ऊपर, सांची स्तूपा के ऊपर। तो एलिफेंट्स को किसके लिए सिग्निफाई किया जाता है, स्ट्रेंथ एंड विजडम के लिए। स्ट्रेंथ में ताकत या शक्ति का प्रतीक और विजडम जो एनिमल है उसको स्ट्रेंथ और विजडम का सिंबल माना जाता है। अब हम यहाँ देखेंगे एक पिक्चर दिखाई गई है, इसके बीच में एक वुमन्स है और उसके चारों ओर कौन दिखाए गए, एलिफेंट्स हैं। और वो एलिफेंट्स क्या कर रहे हैं, उस महिला के ऊपर कौन सी क्रिएशंस कर रहे हैं, कौन सी क्रिएशंस मीन्स उसका अभिषेक कर रहे हैं। लाइक जब एक जो किंग होता है वो थ्रोन के ऊपर बैठता है तब उसकी कौन सी क्रिएशन की जाती है, उसी प्रकार से इस वुमेन्स की भी कौन सी क्रिएशन यहाँ अभिषेक किया जा रहा है। नीचे इसके यहाँ पर लोटस दिखाए गए हैं। तो जो कुछ स्कॉलर्स हैं इस पिक्चर्स को किस रूप में देखते हैं, वो कहते हैं कि ये जो जो स्कल्पचर है firstly this one sculptures out of Buddhist text से लिया गया है। कुछ स्कॉलर्स ने इस जो स्कल्पचर्स को कहा है कि सी is आ माया, तो यहाँ पर क्वेश्चन क्रिएट होता है कि who is माया, तो Maya was the mother of the Buddha. तो माया कौन है, बुद्धा की मदर। सेकेंडली इसके अंदर जो देखा गया है, इस पिक्चर को किस रूप में देखा गया? गजलक्ष्मी। तो गजलक्ष्मी का लिटरेरी मीनिंग क्या है? The goddess of good fortune, मतलब अच्छे भाग्य की देवी माना गया। और उसको किसके साथ एसोसिएट, एसोसिएट किया गया इस पिक-, इस स्कल्पचर या पिक्चर को? एलिफेंट्स के साथ, हम्म, एसोसिएट करके देखा गया है। अब यहाँ पर ये बात उठती है कि उस टाइम पीरियड में हमें स्कल्पचर्स तो दिखाई देते हैं, क्या पास्ट टाइम में पेंटिंग्स भी हुआ करती थी? तो हम देखते हैं कि जो हार्ड सरफेस होता था उसके ऊपर मोस्टली जो पेंटिंग्स थी वो हिस्टोरियंस को अवेलेबल मिलती हैं आज के टाइम में। और सबसे ज़्यादा बेस्ट एग्जांपल लें हम पास्ट टाइम का पेंटिंग्स को लेकर, तो जो सबसे लंबे टाइम तक सर्वाइव करने वाली जो बेस्ट पेंटिंग्स हैं वो मिली हमें केव्स ऑफ वॉल्स, जो गुफा की वॉल्स हैं उनके ऊपर दिखाई देती हैं। उसका एग्जाम्पल हमें कहाँ मिलता है? अजंता महाराष्ट्र की जो केव्स हैं वहाँ की फेमस पेंटिंग्स हमें मिलती हैं। फिर यहाँ पर बात ये आती है कि ये पेंटिंग्स अजंता के, अजंता में डिपिक्ट की गई हैं, वो किस स्टोरी को बेस्ड करके पेंटिंग बनाई गई हैं, तो ये जताका स्टोरी के ऊपर बेस्ड है। आ, और हम ये देखते हैं कि जो ये पेंटिंग्स बनाई गई हैं उनके अंदर कौन-कौन सी स्टोरी इंक्लूड है। इनके ऊपर कंट्री लाइफ के बारे में, मैन वुमेन्स जो वर्क करते थे उनके बारे में, उस टाइम जो फेस्टिवल्स थे उनके बारे में ये सब किया गया। उस टाइम के जो आर्टिस्ट लोग थे वो किस प्रकार की टेक्निक्स का यूज करते थे, तो वो थ्री डी या थ्री डायमेंशनल टेक्निक्स का यूज करते थे। और साथ ही साथ वो किस प्रकार के पेंटिंग्स कलर, पेंटिंग्स के अंदर कलर्स का यूज करते थे, तो वो नेचुरलिस्टिक थी, मतलब नेचुरल कलर्स का ही यूज करते थे। अब हम आगे आते हैं, यहाँ पर हमें एक पिक्चर गिवन है और ये जो सांची स्तूपा है उसके पिलर्स पे बनी हुई है, सरपेंट्स की पिक्चर्स बनी हुई है। अब हम आगे नेक्स्ट पेज पे आते हैं और <clears throat> देखते हैं कि जो यहाँ हमें पिक्चर गिवन है जो सांची स्तूपा के ऊपर जो सेवरल पिलर्स हैं वहाँ पर बनी हुई है। अब हम बात करते हैं कि अर्लीस्ट टाइम के अंदर एक मॉडर्न आर्ट हिस्टोरियंस हुए जिनका नाम जेम्स फर्गूसन था। उन्होंने फर्स्टली सांची स्तूपा के ऊपर इस प्रकार की स्कल्पचर्स को देखा और उन्हो-, उन्होंने गैस किया कि हो सकता है बुद्धिज्म के अंदर ट्रीज और सरपेंट्स की वर्शिप की जाती हो। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा कि वो बुद्धिस्ट जो लिटरेचर था उससे फैमिलियर नहीं थे। उस टाइम हो सकता है कि बुद्धिज्म का जो लिटरेचर था वो इतना नहीं लिखा गया हो, बाद में वो इस कंक्लूजन पे पहुँचे कि इस प्रकार की जो पेंटिंग्स थी वो जो बुद्धिज्म से आउट ऑफ रिलेट करके उनको बनाया गया था। नेक्स्ट अपने टॉपिक पे आते हैं ten new religious traditions, the develop of development of Mahayana Buddhism. तो बुद्धिज्म के अंदर किस प्रकार से महायाना जो बुद्धिज्म है उसका इमरजेंस हुआ। तो by the first century C E there is evidence of changes in Buddhist ideas and practices. तो हम फर्स्ट सेंचुरी सी ई की बात करें, कॉमन एरा की बात करें, तो विद इन टाइम जो बुद्धिस्ट आइडियाज हैं, प्रैक्टिसेस हैं, उसकी वजह से बुद्धिज्म के अंदर काफ़ी चेंजेस आ रहे थे। और इन चेंजेस के अंदर सबसे ज़्यादा किसके ऊपर जोर दिया जा रहा था, किसके ऊपर सबसे ज़्यादा एम्फेसिस किया जा रहा था, जो सेल्फ एफर्ट्स थे उसके ऊपर सबसे ज़्यादा जोर दिया जाता था, क्योंकि सेल्फ एफर्ट से ही लोग क्या है, निबाना को प्राप्त कर सकते हैं। हमने देखा था जी बुद्धा जी थे, उन्होंने शुरुआत में जब अलाइटमेंट की प्राप्ति हुई या वो निबाना को उन्होंने प्राप्त किया तो उन्होंने सबसे पहले सेल्फ एफर्ट से ही ऐसा किया था। इसलिए सब फर्स्टली सेल्फ एफर्ट्स पे सबसे ज़्यादा जोर दिया जाता था। लेकिन धीरे-धीरे जो बुद्धिज्म है उसके अंदर चेंजेज आने लगे और बुद्धा जी को किसका रूप में देखा जाने लगा, एक सेवियर के रूप में, एक मुक्तिदाता के रूप में या एक गॉड के रूप में देखा, देखा जाने लगा कि ये माने, माना जाने लगा कि जो बुद्धा जी हैं वो हमारे सेवियर हैं, जो रक्षक हैं, वो हमें बचाएँगे, हमें निबाना या सेल्वेशन की प्राप्ति करवाएँगे, एक राइट पाथ हमें दिखाएँगे। अब यहाँ पर एक टर्म आता है बोधिसत्ता। तो बोधिसत्ता का क्या मीन्स है? तो बोधिसत्ता का मीन्स है कि वो रिलीजियस टीचर्स जिनके अंदर बहुत गुड मेरिट्स होती थी और वो दूसरे लोगों के लिए एफर्ट्स करते थे कि उनको अटेंड निबाना की प्राप्ति हो। वो खुद क्या है, निबाना को प्राप्त नहीं करते थे, लेकिन दूसरे लोगों की इसके लिए हेल्प करते थे कि उनको निबाना प्राप्त हो सके। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जैसे जैसे ये नई थिंकिंग, उम, बुद्धिज्म के अंदर क्रिएट हो रही थी, उसको किस नाम से जाना जाने लगा, महायाना के नाम से जाना जाने लगा। और उसका लिटरेरी मीनिंग क्या था, ग्रेट, ग्रेट व्हीकल्स। और जो उस टाइम के ओल्ड ट्रेडिशंस थे, जो बुद्धिज्म के ओल्ड ट्रेडिशंस को मानने वाले लोग थे, उनको हीनयाना कहा गया और उसका लिटरल मीनिंग था लेसर व्हीकल्स, हीनयाना और थेरवादी। तो हमने देखा था कि हीनयाना कौन थे, जो बुद्धिज्म के अंदर ओल्ड ट्रेडिशंस को फॉलो करने वाले लोग थे उनको हीनयाना कहा गया। अब यहाँ पर आता है थे थेरवादिन। तो थेरवादिन का क्या मीनिंग है? जो रिलीजियस टीचर्स थे वो क्या है, लोगों को राइट पाथ दिखाते थे, ओल्ड ट्रेडिशंस को फॉलो करते थे, उन रेस्पेक्टिव टीचर्स को थेराज कहा जाता है। अब हम नेक्स्ट अपने टॉपिक पे आते हैं और देखते हैं यहाँ पे द ग्रोथ ऑफ पौराणिक हिंदुज्म। तो हम देखते हैं कि बुद्धिज्म की तरह बिल्कुल हिंदुज्म में भी इस प्रकार का इमरजेंस हो रहा था, इस प्रकार का एक नोशन क्रिएट हो रहा था सेवियर को लेकर। तो द यहाँ पर क्वेश्चन आता है, the notion of a saviour was not unique to Buddhism. तो जिस प्रकार से हम देखते हैं बुद्धिज्म के अंदर बुद्धा जी को एक सेवियर के रूप में देखा गया है, उसी प्रकार से हिंदुज्म के अंदर भी एक नोशन, नोशन मीन्स इस प्रकार का थॉट क्रिएट हो गया था, अ, सेवियर के रूप में, एक मुक्तिदाता या भगवान के रूप में। अब हम बात करते हैं जो हमारा हिंदुज्म है उसके अंदर जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने टू रिलीजन्स के बारे में बताया है। तो फर्स्टली हम देखते हैं कि जो लोग वैस फर्स्टली जो रिलीजन था वो वैष्णिज्म के नाम से जाना जाता था। जो लोग हिंदुज्म ट्रेडिशंस के अंदर विष्णु जी की वर्शिप करते थे, विष्णु जी को अपने प्रिंसिपल डाइटी या महत्वपूर्ण देवता मानते थे, वो वैष्णिज्म कहलाए। और जो लोग, अ, शिवा की डिवोशन करते थे, भक्ति करते थे, उनको अपना चीफ गॉड मानते थे, उनको क्या कहा गया, उनको सेविज्म कहा गया। और धीरे धीरे जो हमारा हिंदुज्म था उस, उसमें सबसे ज़्यादा जोर किसके ऊपर दिया जाता था, भक्ति के ऊपर दिया जाता था। भक्ति मीन्स डिवोशन। तो डिवोशन की क्या डेफिनेशन है यहाँ पर, जो डिवोटी, डिवोटी मीन्स जो भगत है, एंड the God, भगत और भगवान के बीच में जो लव एंड डिवोशन है उसको किस नाम से जाना जाता है, भक्ति के नाम से जाना जाता है। अब हम यहाँ वैष्णिज्म के बारे में बात करने वाले हैं। तो वैष्णिज्म के अंदर जो बहुत सारे कल्ट थे उनका धीरे-धीरे डेवलपमेंट हो रहा था और वैष्णिज्म के अंदर अलग-अलग जो इनकारनेशन मीन्स अलग-अलग देवता के रूप में अवतार्स हो रहे थे। लाइक this picture को आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक विष्णु का एक अवतार को दिखाया गया है, इसको वराह के नाम से जाना जाता है, जो किसको सेव कर रहे हैं, अर्थ को सेव करते हुए दिखाए गए हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं जो हमारा वैष्णिज्म है उसके अंदर कितने कितने अवतार्स बताए गए हैं? टेन अवतार्स को बताया गया है। और ये माना गया है जब वर्ल्ड के अंदर डिसऑर्डर डिसऑर्डर और डिस्ट्रक्शंस होना शुरू हो जाती है या जो हमारा वर्ल्ड है ईवल फोर्सेज बुराइयों से बाहर जाता है, उस टाइम कोई न कोई ऐसा अवतार भगवान के रूप में जन्म लेता है जो लोगों को सेवियर करता है, लोगों को बचाता है। तो इस प्रकार के जो थॉट है, इस प्रकार की जो से सेव करने वाली जो बातें हैं उनको एक यूनिफाइड रिलीजियस ट्रेडिशंस के रूप में जाना जाता था। अब यहाँ पर हम शिवा का एक एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं जो शिवा है उसको किस रूप में सिंबलाइज्ड किया जाता है। लिंगा के रूप में, मीन्स शिवलिंग की पूजा की जाती है। सेकेंडली जो शिवा है उनको किस रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है कि ह्यूमन फॉर्म के रूप में भी उनकी वर्शिप की जाती है। अब हम देखते हैं जो हमारे मेन डाइटीज होते हैं उनके बारे में देखते हैं कि उनमें अट्रीब्यूट्स, थॉट्स एक सिंबल के रूप में कौन-कौन से हैं। तो फर्स्टली हम देखते हैं हेड ड्रेसेस। तो यहाँ पर हम शिवा का एग्जाम्पल लेते हैं। शिवा है, उनके सर के ऊपर चाँद होता है और गंगा का ओरिजिन होता है। तो ये हेड ड्रेसेस का एग्जाम्पल हो गया। सेकेंडली जो डाइटीज होती हैं वो ऑर्नामेंट्स डाले होती हैं, तो वो ऑर्नामेंट्स किसी न किसी सिंबल का सिंबल के रूप में उनको देखा जाता है। थर्डली होती हैं आयुध, आयुधाज। आयुधाज का मीन्स होता है जो हमारी डाइटीज होती हैं उनके हाथ में ऑस्पिशियस ऑब्जेक्ट के रूप में या तो कोई वेपन्स होता है क्या कोई अदर ऑब्जेक्ट्स वो अपने हाथ में पकड़े हुए होते हैं, तो उसको आयुध्याज कहा जाता है। लाइक हम देखते हैं जो हमारे विश्वकर्मा जी हैं उनके हाथ में भी इस प्रकार के वेपन्स को शो किया जाता है। अब हम आगे देखते हैं कि जो हमारे स्कल्पचर्स थे उनके बारे में हिस्टोरियंस, हिस्टोरियंस ने क्या है बहुत सारी जो स्टोरी जुड़ी हुई हैं उनको, उनको रीड आउट किया, उनके बारे में जाना। तो हमें स्टोरीज कहाँ मिलती हैं? हम देखते हैं जो स्टोरीज पुराणाज के अंदर लिखी हुई मिलती हैं। और ये पुराणा, पुराणाज को कब कंपाइल्ड किया गया और किसके द्वारा कंपाइल्ड किया गया? तो पुराणाज को ब्राह्मण्स के द्वारा कंपाइल्ड किया गया और first millennium CE, first millennium common era के अंदर, मतलब वन थाउजेंड ईयर्स जो का मिडिल टाइम पीरियड था तब पुराणाज लिखे गए। तो हम बात करें कि इन पुराणाज के अंदर क्या लिखा गया है, तो जो लोगों की आपसी एक दूसरे से इंटरेक्शन होता था, एक दूसरे से वो मिलते जुलते थे, जो बातें करते थे वो किसके अंदर इंक्लूड की गई, वो पुराणाज के अंदर इंक्लूड की गई। और उस टाइम जो वेदाज होते थे तो वेदाज क्या है, एक लॉ, लॉ बुक होती थी उस टाइम की सोसाइटी में कौन-कौन से रूल रेगुलेशंस को फॉलो करना होगा। अगर किन्हीं जिन लोगों ने इन रूल रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया उनके साथ जो हुआ उन सबको किस में कंपाइल्ड किया गया, पुराणाज के अंदर कंपाइल्ड किया गया। तो पुराणाज के अंदर जो स्टोरीज हैं वो रिलेट करके देखी गई हैं और उनमें बताया गया है। अब हम बात करें कि उस टाइम पीरियड में जो वेद लिखे गए थे तो वेदाज को क्या, जो सूत्राज और वुमेन्स होती थी वो ना ही तो वैदिक जो वेदा होते थे उनको लर्निंग कर सकती थी, ना ही वो रीडिंग कर सकती थी। लेकिन पुराणाज के बारे में ऐसा नहीं था, जो पुराना थे उनको वो लोग पढ़ भी सकते थे और सुन भी सकते थे। अब हम आगे आते हैं और देखते हैं, एक एग्जाम्पल लिया गया है कि उस टाइम पीरियड में जो वासुदेव कृष्णा था, मथुरा रीजन का इम्पोर्टेंट डाइटी भगवान माना जाता था, लेकिन विद इन टाइम चेंजेज होते गए और इस टाइम चेंजिंग टाइम के अंदर जो वासुदेव कृष्णा थे वो पूरे वर्ल्ड के अंदर, अ, जो कंट्री है, कंट्री के मैनी पार्ट्स के अंदर ये सेपरेट होती चली गई इनकी रिलीजन्स की बातें। अब आते हैं 10.3 building temples. Around the time that the stupas at sites such as Sanchi was acquiring their present form, the first temples to house images of gods and goddess were also being built. तो अब बात करें कि जिस प्रकार से सांची स्तूपाज बनाए गए वैसे ही, आ, समय के टाइम में शुरुआती रूप से टेम्पल्स बनाए जाने लगे हिंदुज्म के अंदर गॉड और गोडेस के लिए। अर्ली टाइम पीरियड के अंदर जो टेम्पल्स बनाए जाते थे वो एक स्क्वायर रूम की तरह होते थे और उनको गर्भगृह के नाम से जाना जाता था। उनका एक सिंगल डोरवे होता था जिसमें क्या है, वर्शिप पर पूजा करने वाले जो डिवोटी लोग थे वो वर्शिप करते थे और उसी डोर से वो बाहर निकल जाते थे। लेकिन धीरे-धीरे एक टोल स्ट्रक्चर बनाया जाने लगा और जो मंदिर था, टेम्पल्स था, उसके ऊपर, और उसको किस नाम से जाना जाने लगा, शिखर के नाम से जाना जाने लगा। और ये कहाँ बिल्ड किया जाता था, ये जो श्राइन होती थी उसके सेंटर के ऊपर बिल्ट किया जाता था।
अब हम देखते हैं कि बाद में जो, अ, टेम्पल्स होते थे उनकी वॉल्स को भी स्कल्पचर से डेकोरेट किया गया और धीरे-धीरे जो बाद के जो टेम्पल्स बने उनको इलोबरेट किया गया। किसको लेकर? वहाँ पर असेंबली हॉल्स बनाए गए, ह्यूज वॉल्स बनाए जाने लगी, गेटवे बनाए जाने लगे और साथ ही साथ वाटर सप्लाई को लेकर भी अरेंजमेंट किए जाने लगे। अब जो हमें आगे जो एग्जाम्पल्स मिलते हैं, जो इन टेम्पल्स की यूनिक फीचर्स मिलती हैं अर्ली टेम्पल्स की, वो ये मिलती हैं कि जो ह्यूज रॉक होती थी उनसे आर्टिफ ह्यूज रॉक होती थी उनको होलोड करके, मतलब उनको खोखला करके आर्टिफिशियल केव से टेम्पल्स बनाए जाते थे। यहाँ पर एक पिक्चर्स दिखाई गई है, आप देख सकते हो ये पिक्चर्स किसकी बनाई गई है। यहाँ पर विष्णु, विष्णु को एक अवतार के रूप में दिखाया गया है। विष्णु भगवान की मूर्ति है। देवगढ़ उत्तर प्रदेश का जो मंदिर है, ये फिफ्थ सेंचुरी की बनी हुई मूर्ति यहाँ पर दिखाई गई। अब हम थर्ड सेंचुरी की बात करते हैं। थर्ड सेंचुरी बीसी के अंदर जो अशोका थे उन्होंने अपने रिनाउंसर्स थे, उन, अ, जो उनके स्ट्रक्चर्स बनाने वाले लोग थे उनको ऑर्डर दिया कि वो आजीविका सेक्ट्स के लिए इस प्रकार की आर्टिफिशियल केव्स का निर्माण करें। अब हम देखते हैं कि धीरे-धीरे जो एट्थ सेंचुरी के अंदर इस प्रकार की टेम्पल्स के अंदर कार्विंग होना शुरू हो गई। तो हमें यहाँ पर एक एग्जाम्पल मिलता है कि इस प्रकार को कर्विंग, कार्विंग किया हुआ एक टेंपल का एग्जाम्पल किसका मिलता है, कैलाशनाथ का जो मंदिर था वो एक शिवा का एक अवतार माना जाता है उसका टेंपल। अब हम आगे देखते हैं कि एक कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस का हमें रिकॉर्ड मिलता है और उस पे हमें पता चलता है कि जब इस, इस टेंपल का निर्माण जो बन, ये टेम्पल्स बनाना, बनाया जा रहा था, जब ये स्कल्पचर्स बन के पूरा कंप्लीट हो गया तो जो बनाने वाला आ, उसका जो मेसन्स था उसने कहा कि जो मैंने ये टेंपल बनाया है, ओ how did I make it, तो वो कहता है कि ये मैंने कैसे बनाया, मैं खुद के ऊपर ही बिलीव नहीं कर पा रहा हूँ, ये कितना सुंदर मंदिर बना है। तो यहाँ पर ये पिक्चर्स में आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, यहाँ पर कैलाशनाथ मंदिर की पिक्चर्स दिखाई है जो एलोरा महाराष्ट्र में है। और ये टेंपल किससे बनाया हुआ है, रॉक्स को काटकर बनाया गया है।
Can we see everything? क्या हम जो टेम्पल्स बनाए उस टाइम की जो स्कल्पचर्स बनाई उन सब के बारे में सब कुछ समझ पाते हैं कि, कि जो आर्किटेक्चर होते थे, जो स्कल्पचर्स बनाने वाले होते थे या पेंटिंग्स बनाने वाले होते थे उस टाइम पीरियड के जो लोग होते थे, क्या हम उनकी सब बातों को समझ पाते हैं कि वो हमें क्या शो करना चाहते थे, क्या बताना चाहते थे, क्या वो हम सब अंडरस्टैंड कर पाते हैं? ऐसा नहीं है। फर्स्ट ही 11.1 हम देखते हैं स्कॉलर्स क्या कहते हैं इस बारे में। तो ग्रेपलिंग विद the unfamiliar, तो कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनसे हम अनफेमिलियर थे, फिर भी हम उसको क्या है समझने की कोशिश करते हैं। अब नाइनटीन सेंचुरी की बात करें तो यहाँ पर यूरोपियन स्कॉलर्स आए और उन्होंने फर्स्टली स्कल्पचर्स को देखा, हमारे गॉड और गॉडेस के स्कल्पचर्स को। तो firstly they could not understand, firstly तो वो ये नहीं समझ पाए कि these were about, ये किसके बारे में है, ये स्कल्पचर्स क्या कहना चाहते हैं। उन्होंने यहाँ पर क्या है, बहुत ही जो होरिफाइड पिक्चर्स स्कल्पचर्स थी उनको देखा और साथ ही साथ उन्होंने देखा कि उस टाइम पीरियड में जो बनी हुई स्कल्पचर्स थी उनके अंदर वो देखते हैं कि जो गॉड गॉडेस थी उनकी बहुत सारी आर्म्स थी, बहुत सारे हेड्स थे, कुछ इस प्रकार की स्कल्पचर्स भी बनी हुई थी जिसमें हाफ बॉडी ह्यूमंस की होती थी, कुछ एनिमल्स का फॉर्म होता था। तो इस प्रकार की जो स्कल्पचर्स थी उनको बड़ी स्ट्रेंज लगती थी, बड़ी होरिफाइड लगती थी और वो इनसे अनफेमिलियर थे। अब हम इनकी बात करें कि वो जो यूरोपियन स्कॉलर्स थे वो उस टाइम में एंशिएंट ग्रीक, ग्रीक की जो स्टाइल थी उससे फेमिलियर थे। उनको पता था कि जो एंशिएंट टाइम में जो ग्रीक लोग थे वो किस स्टाइल्स का यूज करते थे स्कल्पचर्स को बनाने के लिए। लेकिन उन्होंने इंडियन स्कल्पचर को इन्फीरियर माना है, किसकी बजाय जो ग्रीक आर्टिस्ट थे उनकी बजाय जो इंडियन, इंडियन आर्टिस्ट ने इस प्रकार के जो स्कल्पचर्स बन, ब-, बनाए हैं उनको और ग्रीक आर्टिशियन से ज़्यादा अच्छा नहीं माना है। बुद्धा और उन्होंने बोधिसत्ता की जो मॉडल्स, मॉडल्स देखे उनको देखकर उन्होंने फर्स्टली उनको देखा और ग्रीक मॉडल से उनको कंपैरिजन किया। तो उनको फर्स्टली ये तो समझ में आ गया जो बुद्धा हैं वो एक गॉड हैं। अब उस टाइम पीरियड के अंदर हमारे नॉर्थ वेस्ट के अंदर दो सिटी हुआ करती, तक्षशिला और पेशावर। तो हमारे इंडिया के नॉर्थ वेस्ट के अंदर कौन से रूलर्स रूल कर रहे थे? इंडो ग्रीक रूलर्स रूल कर रहे थे। कौन सी सेंचुरी के अंदर? सेकंड सेंचुरी बीसी के अंदर उनका यहाँ रूल था। तो इस प्रकार से जो स्कॉलर्स आए तो उन्होंने यहाँ की स्कल्पचर्स को किसके साथ कंपैरिज किया? ग्रीक, जो ग्रीक स्कल्पचर्स थी उनके साथ कंपैरिजन किया, क्योंकि वो ग्रीक स्टाइल से फेमिलियर थे। इस प्रकार से उन्होंने, उनको ये तो समझ में आ गया जो बोधिसत्ता और बुद्धा जी हैं वो एक लॉर्ड के रूप में, एक भगवान के रूप में उनको शो किया गया है। अब हम आगे देखते हैं, if text and image do not match. कई ऐसी स्कल्पचर्स भी मिली हैं हमें जो किसी भी चीज़ से मैच नहीं करती, किसी भी सीन से मैच नहीं करती। उसमें एग्जाम्पल लिया गया है महाबलीपुरम की। यहाँ पर देखिए, ये महाबलीपुरम का जो मंदिर है उसकी पिक्चर्स को यहाँ पर शो किया गया है। उसमें दिखाया गया ये वाली पिक्चर्स है महाबलीपुरम मंदिर की। उसके अंदर आप देख सकते हो इसके ऊपर जो क्लेफ्ट बनी हुई है, तो इसका मीन्स वो ये लगाते हैं इस प्रकार की जो ये क्लेफ्ट बनी हुई है, यहाँ ये पिक्चर में एक क्लेफ्ट दिखाई गई है। इनको उन्होंने माना है कि through the centre of the rock surface might represent the river, तो हो सकता है कि रिवर को रिप्रेजेंट कर रही हो। सेकेंडली उन्होंने इस पिक्चर को किसके साथ रिलेट करके देखा है, जो महाभारत के अंदर जो अर्जुन, अर्जुन थे उनके साथ इन्होंने रिलेट करके देखा है। और उन्होंने बताया है कि जो महाभारत के अंदर अर्जुन थे, डूइंग पिनेंस, पिनेंस मीन्स पश्चाताप करना, कोई चीज़ को लेकर तपस्या करना, on the river bank in order to acquire alms. तो हो सकता है सेकेंडली जो स्कॉलर्स थे उन्होंने इस महाबलीपुरम का जो मंदिर है किसके साथ रिलेट किया, जो महाभारत के अंदर जो अर्जुन थे उनके साथ रिलेट किया कि हो सकता हो वो पिनेंस कर रहे थे रिवर के नज़दीक, क्या प्राप्त करने के लिए, अपने आर्म्स में दिव्य अस्त्र प्राप्त करने के लिए। तो इस प्रकार से जो ये स्कल्पचर है उसको किसका सेंटर पॉइंट माना है, ए, इस मूर्तियों के बीच में साधु को एक सेंटर पॉइंट माना है और उसको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है। तो फ्रेंड्स हमारा चैप्टर यहाँ पर फिनिश होता है। तो I will meet my next video. Thanks for watching my.